नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। Welcome you all in Defence Officers Academy's YouTube channel. आज का वीडियो Sainik School के एस्पिरेंट्स के ऊपर है, खासकर OMR Sheet को कैसे भरना है। बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज हैं क्योंकि कुछ बच्चे नए हैं जो इस बार फर्स्ट टाइम Sainik School का एग्ज़ाम देंगे, और जो बच्चे ऑलरेडी एक्सपीरियंस्ड हैं या पुराने हैं उनको तो मालूम है, लेकिन नए बच्चों को खासकर मैं ये वीडियो बनाना चाहता हूँ ताकि उनको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। और क्योंकि OMR Sheet को प्रॉपरली भरना इंपॉर्टेंट भी है, अदरवाइज़ आपको मालूम है कि पूरी शीट रिजेक्ट हो जाती है, उसे कंप्यूटर प्रॉपरली रीड नहीं कर पाता। तो इसीलिए ये वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और बच्चों की क्वेरीज भी आ रही थी हमें कि सर आप इस पर ज़रूर वीडियो बनाएं। तो आइए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं, तो इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। मेरा नाम है Suraj Arya and I am the academic head of Defence Officers Academy. Let's get started. Okay, तो देखिए मैं एक सैम्पल लेकर आया हूँ आपके पास OMR Sheet का। इस तरीके से आपको OMR Sheet दे-, देखने को मिलेगी Sainik School की तरफ से। ये क्लास सिक्स की है, तो क्लास सिक्स और क्लास नाइन्थ में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस नंबर ऑफ क्वेश्चंस में डिफरेंस है। क्लास सिक्स में अराउंड 125 क्वेश्चंस है और क्लास नाइन्थ में 150 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, तो वो तो नीचे नंबर ऑफ क्वेश्चंस से रिलेटेड हम लोग देख लेंगे, बाकी डिटेल्स तो उसी तरीके की भरेंगे आप जो सिक्स वाले भरेंगे, ठीक है, और वो वैसे नाइन्थ वाले भरेंगे। तो सबसे पहले देखिए you have to use black या blue pen only to write and darken the circles. ठीक है, तो पहले नाम लिखेंगे आप, ठीक है, कैपिटल लेटर्स में नाम लिखेंगे इस तरीके से, जैसे मैं अपना नाम लिख लेता हूँ S U R A J, then space छोड़ेंगे ए आर वाई ए। ठीक है, इस तरीके से नाम लिखेंगे। स्कूल, Sainik School जो भी है, सो एंड सो, आपको इंस्ट्रक्शंस वहाँ पर दिए जाएंगे, इन्विजिलेटर के इंस्ट्रक्शंस देख लीजिएगा। अब ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है जहाँ पर आपको रोल नंबर्स भी लिखने पड़ते हैं डिजिट्स में, और प्लस नीचे रिस्पेक्टिव सर्कल्स को भी फिल करना पड़ता है। वैसे एग्जाम सेंटर कोड, वैसे क्वेश्चन बुकलेट कोड। ठीक है, तो मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ यहाँ पर। जैसे यहाँ पर आपका रोल नंबर है 1 2 3 सो ऑन सो फोर्थ आगे चलते जाएगा। तो 1 के नीचे आप देखना, आपको ऐसे वर्टिकली देखना है, 1 के नीचे जो 1 वाला सर्किल है उसको आप फिल करेंगे इस तरीके से। ठीक है, ऐसे कंप्लीटली फिल करेंगे इस तरीके से कुछ। ठीक है, ध्यान से, आपको एम्पल ऑफ टाइम देखने को मिलेगा। आपको वैसे भी आपकी जो रिपोर्टिंग टाइम है वो काफ़ी पहले की है, ताकि आप इन सर्कल्स को प्रॉपरली फिल कर सको। यहाँ पर भी आपको तरीका दिया गया है कि आप इस तरीके से मत कीजिएगा, these are all the wrong methods. ऐसे कुछ काटना नहीं है, ऐसे टिक नहीं मारना किसी बबल पे या किसी सर्कल पे, ऐसे बीच में छोटा सा गोला नहीं मारना या हाफ नहीं भरना, आप इस तरीके से पूरा भरेंगे। This is the correct method. ठीक है, ये करेक्ट मेथड है पूरा भरने का। तो जैसे मैंने 1 में मारा उसी तरीके से आप 2 में मारेंगे, 2 को ऐसे गोला करेंगे, ठीक है, अच्छे से।
और ध्यान रखना कि पेन, सही पेन चुनना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी सही टाइम है, आप अपने लिए जो पेन थोड़ा सा मोटा लिखता हो, ठीक है, वो आप चुन लीजिए ताकि आप आराम से इन सर्कल्स को फिल कर सकें। ठीक है, इस तरीके से आप नंबर सारे मेंशन करोगे, एग्जाम सेंटर कोड जो होगा आपके एडमिट कार्ड में, प्लस आप इनविजिलेटर से सारे डिटेल्स पूछेगा। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि इनविजिलेटर से एक एक डिटेल्स पूछ कर आप फिल करना। अगर आपको पॉइंट वन परसेंट भी कन्फ्यूजन है किसी भी इंस्ट्रक्शन में तो उसको क्लैरिफाई करना इनविजिलेटर से और तब प्रोसीड करना, क्योंकि आपको पता ही है कि OMR Sheet है, एक बार अगर गलत हो गई तो दोबारा प्रोवाइड नहीं करी जाएगी। ये मैं सारे इंस्ट्रक्शंस आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। उसके अलावा फिर ऐसे ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है, question number one, question number two, question number three and all सारी चीज़ें हैं। तो ये वही है, अगर आपको लगता है क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है सी तो सी को फिल करना, ठीक है। अगर आपको लगता है क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है ए, सपोज क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है ए और गलती से आपसे बी हो गया, तो बेटा बी को ही रहने देना, फिर let it be. Please इसमें कोई ऐसे ऐसी गलती मत करना कि इसको मैं ऐसे काट के फिर ए भर देता हूँ। Don't do such things, ऐसे गलती करने की कोशिश भी मत करना। कोई बात नहीं, आपने गलत भर दिया भर दिया, आगे से वो गलती मत करना, क्योंकि मैंने फिर से बता रहा हूँ OMR Sheet है, इस तरीके की हरकतें मत करना, कहीं पूरी की पूरी OMR Sheet ही रिजेक्ट ना हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से आप नंबर्स को, और एक चीज़ और मैं बच्चों को बताता हूँ कि जब आप क्वेश्चन पेपर करेंगे, क्वेश्चन को क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो साइमल्टेनियसली आप अपने OMR Sheet भी भरना, ठीक है। आप लोग छोटे बच्चे हैं, वैसे मैं बड़े बच्चों को तो ये स्ट्रैटेजी बताता हूँ कि आप पहले अपना क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लीजिए, क्वेश्चन पेपर में पेंसिल से टिक मार लीजिए आंसर्स, और लास्ट में आधा घंटा जो बचता है उसमें आप OMR Sheet भरें। लेकिन ये स्ट्रैटेजी बच्चों के साथ काम नहीं आती, बच्चे फिर नहीं भर पाते लास्ट में और भूल जाते हैं। आपने कुछ नहीं करना, आपने एक क्वेश्चन सॉल्व किया, पहले का आंसर सी आया, सी भरा, क्वेश्चन नंबर 27 सॉल्व करा, 27 का आंसर डी आया तो तुरंत भर दिया। साइमल्टेनियसली आप गोलों को भरेंगे, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, साइमल्टेनियसली, ओके, इस तरीके से। उसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस तरीके से सारे सारे जो क्वेश्चन नंबर्स होंगे इसमें 125 है, ठीक है, और जो क्लास नाइन्थ में 150 होंगे तो वो इस तरीके से सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर पूरे सिग्नेचर कैंडिडेट के, ठीक है, तो मैं अपने सिग्नेचर मारता हूँ फिलहाल, इस तरीके से आप सिग्नेचर करेंगे। इंस्ट्रक्शन में साफ साफ दिया है कि you you have to use blue या ब्लैक बॉल पॉइंट पेन, वो मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको। और full signature of the invigilator, यहाँ पर इनविजिलेटर के फुल सिग्नेचर आपको देखने को मिलेंगे। तो ये OMR Sheet है तो बहुत सिंपल, लेकिन आपको चीज़ों का ध्यान रखना है, कोई भी कोड हो गलत नहीं डालना, रोल नंबर गलत नहीं डालना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम गलत नहीं डालना, ओके। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखनी है। और जब आप रोल नंबर डालेंगे तो जो डिजिट्स होंगे उसके रिस्पेक्टिव जो सर्कल्स होंगे वो फिल करने हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो, जो मैं चाहता था आपको बताना, ठीक है। अच्छा, साथ ही साथ मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि RIMC मैथ्स का ओलंपियाड का कोर्स हम लोगों ने लॉन्च कर दिया है, Defence Officers Academy के ऐप में आपको देखने को मिल जाएगा। उसको हमने अभी चार मॉड्यूल्स में डिवाइड किया है। Algebra is one of the module, permutation and combination एक एक मॉड्यूल है, ज्योमेट्री एक मॉड्यूल है, और फिर फिगर एंड स्टेटमेंट वाला एक मॉड्यूल हमने बनाया। तो चार मॉड्यूल्स हैं और धीरे धीरे इसमें वीडियोस भी आने शुरू हो गए हैं, तो आप इसको जल्द से जल्द अवेल करें। और अभी इसमें ऑफर भी चल रहा है, आप इसे जल्द से जल्द अवेल करें ताकि इस बार के RIMC एग्ज़ाम में आप बेहतर करें और आपके जो चांसेस ऑफ सिलेक्शन है RIMC में वो बढ़ जाए। ठीक है, मैं तो चाहता ही हूँ कि सभी बच्चों का जो सपना है RIMC में पढ़ने का वो ज़रूर पूरा हो और अल्टीमेटली आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन करने का सपना पूरा हो, जिसमें हमारा अगर छोटा सा भी कंट्रीब्यूशन होगा तो हमें बहुत खुशी मिलेगी। ठीक है, तो ये ऑनलाइन कोर्स उन स्टूडेंट्स के लिए खासकर था जो ऑफलाइन या लाइव कोर्सेज को अफोर्ड नहीं कर सकते, इसलिए बहुत ही रीजनेबल प्राइस में हम ये आपको दे रहे हैं। ठीक है, और लास्ट में ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा सभी Sainik School एस्पिरेंट्स को। ठीक है, अच्छे से जाना, एग्ज़ाम देना, be very calm and composed. Tips and tricks के ऊपर मैं वीडियो लाऊंगा लास्ट में, क्योंकि शांत रहना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, एक दिन एग्ज़ाम से पहले क्या करना है और क्या क्या चीज़ें आपको ले जानी है उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी रहेगी तो प्लीज़ इन नंबर्स में आप हमसे संपर्क करें। आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा हमसे, क्योंकि you get all the important notifications in Telegram. Facebook, Instagram में हमें ज़रूर फॉलो कीजिएगा, यहाँ से भी आपको सारे अपडेट्स देखने को मिलते हैं। और हमारी website Defence Officers Academy dot in ज़रूर विजिट कीजिएगा। Again you will get all the updates plus some important PDFs and some important blogs related to defence, ताकि आपके डिफेंस की नॉलेज और भी बढ़े, ताकि आपको बाद में अगर इंटरव्यू हो, जैसे RMS और RIMC में देखा गया है, अगर इंटरव्यू का मौका मिले तो आप कहीं ना कहीं वहाँ पर भी अच्छा करो और आपका जो सपना है वो ज़रूर पूरा हो। तो that's all for today, bye bye, see you soon, जय हिंद।